pf के लिए अप्लाई करते हैं और आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। दोस्तों, जब भी लोग pf के लिए अप्लाई करते हैं तो जब कोई ना कोई इमरजेंसी बहुत ज़रूरी होता है तभी लोग pf के लिए अप्लाई करते हैं। लेकिन बहुत तकलीफ होता है कि उनके pf के एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है, जबकि pf मतलब epfo के पास जो है बहुत सारा पैसा वहाँ पे जमा रहता है और इमरजेंसी के लिए ही लोग उस चीज़ के लिए विड्रॉल करने के लिए प्रोसेस में आते हैं। लेकिन लोगों की एक दो गलती के कारण उनके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है और इस चीज़ को वो नहीं समझते हैं। ऐसे में आज इस वीडियो में समझेंगे आखिर क्या-क्या रीजन हो सकता है, पॉसिबल रीजन हो सकता है जिसके कारण से आपके pf के एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। अगर उस गलती को नहीं करेंगे तो आपका pf का पैसा बहुत जल्दी आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। सबसे पहली बात, अगर आपका pf reject हो चुका है तो उसमें रीजन होगा कि आखिर रिजेक्ट होने का रीजन क्या है, है ना। तो उस रीजन के अनुसार से दोबारा अप्लाई करें। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसे समझिए कि अगर आप pf के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहला केवाईसी तो अपडेटेड होना ही चाहिए, ये तो सब लोग जानते हैं। लेकिन एक गलती करते हैं लोग, गलती ये कि केवाईसी जो है अपडेट किए बहुत साल हो जाता है, मतलब उसमें जो बैंक अकाउंट नंबर है वो हो सकता है कि अकाउंट एक्टिव ना हो, अकाउंट में कोई प्रॉब्लम हो, किसी भी रीजन से जो है उस अकाउंट में पैसा नहीं जाता हो। तो होता क्या है कि शुरुआत में जो है लोग केवाईसी करके रख देते हैं और विड्रॉल के समय वही अकाउंट नंबर चाहिए, तो पहले जांच कर लीजिए, टेस्ट कर लीजिए कि वो अकाउंट नंबर एक्टिव है, उसमें लेन देन कर सकते हैं नहीं कर सकते। अगर वो अकाउंट अभी एक्टिव है, लेन देन के लिए उसी अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं, तब दूसरा रीजन हो सकता है। लेकिन अगर नहीं एक्टिव है, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो एक रिकमेंडेशन है कि आप उस अकाउंट में हज़ार दो हज़ार रुपया जो है भेज करके देखिए यूपीआई के थ्रू। अगर पैसा चला गया, ट्रांसफ़र हो गया, तो समझिए कि एक्टिव है, और नहीं ट्रांसफ़र हुआ तो समझिए प्रॉब्लम है। तो पहले अकाउंट को चेंज करिए, उसको केवाईसी करके अपडेट कराइए, तब आगे बढ़िए। पहला तो ये हो गया। दूसरा, दूसरा कि जिस समय pf के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे बैंक अकाउंट का जो है वो पहला फ्रंट पेज या चेकबुक का जो कैंसिल चेकबुक होता है उसको स्कैन करके वहाँ पे डालना होता है, राइट। वो जो डाला जाता है उसके कारण जो है लोगों का रिजेक्ट होते हुए मैंने देखा है कि गलत तरीके से डाल दिए। अब हुआ क्या कि पुअर क्वालिटी का विजिबिलिटी कम है, जहाँ पे IFSC code, bank account number और अकाउंट होल्डर का नाम सही से मेंशन नहीं रहता है, और इस तरह से वो डॉक्यूमेंट डाल देते हैं, अपलोड कर देते हैं, तो बाद में जाकर के रिजेक्ट हो जाता है। दूसरा, गलत फॉर्म का सिलेक्शन, मतलब कि आपको फॉर्म देखना पड़ेगा कि फॉर्म 19 सेलेक्ट कर रहे हैं या फॉर्म 10 सेलेक्ट कर रहे हैं या दूसरा फॉर्म टाइप सेलेक्ट कर रहे हैं। आप विड्रॉल क्या कर रहे हैं, मतलब कि आप नौकरी छोड़ दिए हैं जिस कंपनी से, उस कंपनी का पूरा pf का पैसा विड्रॉल करना चाह रहे हैं या पार्शियल विड्रॉल करना चाह रहे हैं, क्या चाह रहे हैं, पहले उसके अनुसार से फॉर्म सेलेक्ट करना पड़ेगा।
अगर आप पार्शियल विड्रॉल करना चाह रहे हैं तो रीजन देना पड़ेगा कि आप हेल्थ से रिलेटेड कर रहे हैं या मान लीजिए घर बना रहे हैं या कोई इमरजेंसी हो गया तो कोई ना कोई सॉलिड रीजन देना पड़ेगा। और जिसमें सबसे बढ़िया रीजन है कि अगर आपका हेल्थ इशू वाला देते हैं तो शायद जल्दी पीएफ का विड्रॉल हो जाएगा, क्योंकि हेल्थ इमरजेंसी सबसे ज़्यादा इमरजेंसी माना गया है। ठीक है, इसके अलावे अगर आपने कहीं कंपनी छोड़ दिया है, मान लीजिए कि जिस कंपनी में पैसा मतलब काम करते थे और पैसा उसके कारण जमा होता था पीएफ का, अब वो कंपनी छोड़ चुके हैं, तो डेट ऑफ एग्जिट जो है उसमें मेंशन होना बहुत ज़रूरी है। और डेट ऑफ एग्जिट गलत तरीके से मेंशन कर दिए तो आपका पीएफ का पैसा रुक जाएगा। और अधिकांश लोगों का मैंने देखा है जिनका डेट ऑफ एग्जिट जो है टाइमिंग गलत सेलेक्ट है, जिसके कारण से पीएफ का पैसा विड्रॉल नहीं हो रहा है। अब आप कहेंगे क्या वो कैसे सेलेक्ट करें? सपोज that कि आप जो है एक साल दो साल पहले कंपनी छोड़ चुके हैं या हाल फिलहाल ही छोड़े हैं। अब कंपनी के अनुसार जो है रिकॉर्ड के अनुसार जो है कैसे जानेंगे कि कंपनी ने पीएफ डिपार्टमेंट को कब बताया कि ये बंदा कंपनी छोड़ चुका है। अब आपको लग रहा है कि पहले महीने मान लीजिए जनवरी में आपने कंपनी छोड़ दिया है, लेकिन आपकी कंपनी जो है पीएफए को फरवरी तक का पीएफ का पैसा दे दिया, तो इस अनुसार से मैचिंग गलत हो जाएगा। गलत क्या होगा? गलत ये होगा कि पीएफ के मतलब कि डिपार्टमेंट के अनुसार, epfo के ऑफिस के अनुसार से आपने फरवरी तक काम किया, इसलिए फरवरी का पीएफ का पैसा जमा हुआ। और आपको पता है कि आपने तो जनवरी में कंपनी छोड़ दिया। अब जो है डेट ऑफ एग्जिट आप जनवरी का डालेंगे, पीएफओ के पास रिकॉर्ड है फरवरी तक का, मामला फंस जाएगा, आपका पैसा विड्रॉल नहीं होगा। तो ऐसे में आपके लिए सबसे बढ़िया तरीका है कि आप डेट ऑफ एग्जिट मेंशन करने से पहले उसी पे देखिएगा कि आपका पैसा कंट्रीब्यूशन जो है पीएफ का किस महीने तक जो है कंट्रीब्यूशन जमा है। मतलब कि आप पीएफ का जो बैलेंस चेक करते हैं तो उसमें जो है लास्ट कंट्रीब्यूशन तो मिलेगा ना, तो वो लास्ट कंट्रीब्यूशन चेक करिए कि किस महीने तक और किस साल तक है। अब वो लास्ट कंट्रीब्यूशन देख लिए तो उसी महीने का, जैसे कि फरवरी तक का अगर कंट्रीब्यूशन है कंपनी के द्वारा जमा, और भले ही कंपनी आप जनवरी में छोड़ दिए हैं, दिसंबर में छोड़ दिए, उससे मतलब नहीं है, आप फरवरी के महीने का जो लास्ट डेट होगा, अगर 28 है तो 28, 29 है तो 29। इसी तरह से अगर कंपनी मान लीजिए कि मार्च महीने तक का कंट्रीब्यूशन किया है तो आप जो है बीच में कोई डेट मत डालिए, सीधे 31 मार्च डालिए वहाँ पे, और जो ईयर है सो, और इसके बाद डेट ऑफ एग्जिट मेंशन करके आगे बढ़ जाइए। तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग और डेट ऑफ एग्जिट अगर सही तरीके से मेंशन है, वो पीएफ के जो ऑफिस है डेटा के अनुसार दोनों का जो ऑफिस का डेटा और आपके द्वारा भरा गया डेटा मैच कर जाता है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मैंने 50% से ऊपर लोगों का प्रॉब्लम जो है, जो मान लीजिए कि ये फंस रहा है मामला, जहाँ पे सॉल्व नहीं हो रहा है, उसका रीजन डेट ऑफ एग्जिट का ही है। तो डेट ऑफ एग्जिट बहुत सोच समझ के भरिएगा, समझ लीजिए।
तो आपको यहाँ पे ये दो तीन चीज़ देखना है और इसके बावजूद अगर रिजेक्ट होता है तो उसका एक और रीजन होता है। किसी को विड्रॉल शुरुआत में हो गया और बार बार जब विड्रॉल करता है तो रिजेक्ट कर देता है पीएफ डिपार्टमेंट। तो आपको ये भी देखना है कि होता है ना कि छः बार अप्लाई कर दिए, छः बार से ज़्यादा कर दिए तो आपका pf ka paisa आना बंद हो जाता है, रिजेक्ट कर देता है। तो आपको पहले देखना पड़ेगा अगर रिजेक्ट हो गया तो उसका रीजन क्या है, प्रॉपर रीजन को समझ के फिर से अप्लाई करिए, आपका pf ka paisa आ जाएगा। लेकिन यही सब फॉर्म सेलेक्ट करने में गलती करेंगे, भरने में डिटेल गलती करेंगे, इसका ऑफिस का डेटा आपके कंपनी के द्वारा दिया गया डेटा ऑफिस में, मतलब पीएफ ऑफिस में आपके द्वारा भरा गया डेटा अगर मैच नहीं करता है तो भी दिक्कत वहाँ पे हो सकती है। आई होप ये वीडियो कुछ तो वैल्यू प्रोवाइड किया होगा। अगर बढ़िया लगा तो शेयर करिए, लाइक करिए।